दोस्तों, आज के हमारे इस video का टॉपिक है why we use star delta starter मतलब कि हम star-delta starter का उपयोग क्यों करते हैं हमारी मोटर को चलाने के लिए। दोस्तों, ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपसे इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू के अंदर भी पूछा जा सकता है। तो दोस्तों, आपको इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू के अंदर क्या जवाब देना है वो भी इस video के आखिरी में मैं आपको बताऊंगा, जो कि आप बता के अपना इंप्रेशन काफ़ी अच्छा बना सकते हो। तो दोस्तों, video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे मेरे पास एक ये मोटर है जो कि 3 phase की सप्लाई से चलती है। अब दोस्तों, इस मोटर को चलाने के लिए मैं कई सारे तरीके उपयोग में ले सकता हूँ, जैसे dol starter हो सकता है, star delta starter, auto transformer, V F D या फिर रिवर्स फॉरवर्ड Starter. अभी हम बात करेंगे star-delta starter के ऊपर। दोस्तों, इसके पहले मैंने dol starter के ऊपर एक video बना रखा है। अगर आपको यह जानना है dol starter को क्यों लगाते हैं, तो वह video मैं इसी video के एंड स्क्रीन सेशन में डाल दूंगा, वहां से video देख लीजिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा कि dol starter हमारे इलेक्ट्रिकल में क्यों जरूरी है। तो दोस्तों, अभी हम बात कर लेते हैं star-delta starter के बारे में। इसके अलावा दोस्तों एक चीज ध्यान रखिएगा, star-delta starter की जगह कहीं कहीं पे हम ऑटो ट्रांसफार्मर को भी उपयोग में ले सकते हैं, पर दोस्तों हम जो अधिकतर उपयोग में लेते हैं वो star-delta starter ही लेते हैं। और जो हमारी जो बड़ी मोटर होती है, जो ज़्यादा ही बड़ी होती है, जो एच टी लाइन से चल रही होती है, मतलब हाई हाई वोल्टेज लाइन से चल रही होती है, तो उन सभी में हम सॉफ्ट Starter का उपयोग कर रहे होते हैं। पर दोस्तों अभी हम बात करेंगे star-delta starter की। तो ये star-delta starter हमको कौन सी मोटर में लगाना है, ये भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपको दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखना है, star-delta starter हम साढ़े सात किलो वाट या फिर इसके ऊपर की मोटर के लिए लगाते हैं। ठीक है, साढ़े सात किलो वाट का मतलब होता है हमारा दस एच पी। अब दस एच पी या फिर दस एच पी के ऊपर की जो मोटर होगी ना, वहाँ पे हम star-delta starter लगाएंगे। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, कई बार बोलते हैं लोग कि पाँच एचपी की मोटर को हम star-delta starter लगाना जरूरी है। दोस्तों ऐसा नहीं है, हम जो है इजिली साढ़े सात किलो वाट तक की मोटर को dol starter पे चला सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ तक कि दोस्तों मैं आपको बताऊं कि हमारी कंपनी के अंदर तीस एचपी की मोटर को भी हमने dol starter पे चला रखा है। तो दोस्तों ऐसा हमने क्यों कर रखा है, तीस एचपी की मोटर को dol starter पे चला रखा है? हमारी मोटर को हमको जलाना थोड़ी, खराब थोड़ी करना है। तो दोस्तों वो इसलिए चला रखा है क्योंकि हमारी जो मोटर है उस मोटर को हम बार बार बंद और चालू नहीं करते हैं। वो दोस्तों हमारी मोटर एक बार स्टार्ट हो जाती है तो वो सात दिन तक कंटिन्यू चलती है, फिर सात दिन के बाद में उसको बंद करते हैं, फिर वापस से एक बार चलाते हैं तो फिर वापस से वो सात दिन तक कंटिन्यू चलती रहती है। तो इसलिए दोस्तों हमने वहाँ पे तीस एचपी की मोटर को भी dol starter पे चला रखा है। अगर हम इस तीस एचपी की मोटर को बार बार dol starter से बंद चालू करेंगे ना, तो हमारी मोटर कब की खराब हो जाती है। तो दोस्तों इसलिए कहा जाता है हमारी जो दस एचपी की मोटर है फिर इसके ऊपर की जो मोटर उसको हमको dol starter से नहीं चला के star-delta starter से चलाना चाहिए, ताकि हमारी मोटर जो है वो खराब ना हो, जले नहीं। तो दोस्तों यही चीज अब हमारे मन में क्वेश्चन आ रहा है कि हमारी मोटर जो है वो मोटर जल क्यों जाती है, वो dol starter चलाने पे जल क्यों जाती है, खराब क्यों हो रही है, बड़ी मोटर, छोटी मोटर नहीं हो रही, बड़ी मोटर क्यों हो रही है। तो दोस्तों ऐसा इसलिए हमारी जो मोटर होती है उस मोटर में एक और करंट होता है जो होता है इनरश करंट। आपने सुना है हमारी मोटर करंट ले रही है, एक मोटर का जो है वो तो करंट ले रही है जो रेटेड करंट है उसका, जो हमारी मोटर लोड पे चलेगी और करंट लेगी। दोस्तों एक और करंट होता है जो होता है इनरश करंट। अब ये इनरश करंट क्या है, तो दोस्तों जो इनरश करंट होता है इसको आप दूसरे शब्दों में ये भी कह सकते हो स्टार्टिंग करंट। अगर आप स्टार्टिंग करंट को engineering वर्ड के अंदर देखोगे तो इसको बोलते हैं इनरश करंट, मतलब स्टार्टिंग करंट। तो स्टार्टिंग करंट का मतलब दोस्तों सिंपल सा है, जैसे मेरी एक मोटर है, इस मोटर को मैंने अभी के जस्ट इलेक्ट्रिकल सप्लाई दी, यानी 3 phase मैंने इलेक्ट्रिकल की सप्लाई दी, और ये मेरी मोटर जैसे ही स्टार्ट होगी ना, तो दोस्तों ये मेरी मोटर है, ये मेरी मोटर स्टार्टिंग में कितना करंट लेगी, स्टार्ट होते समय कितना करंट लेगी, वो कहलाएगा हमारा इनरश करंट। और दोस्तों जो इनरश करंट होता है ये हमारी मोटर के रेटेड करंट से ज़्यादा होता है। रेटेड करंट का मतलब जैसे मेरी ये मोटर है, ये मेरी मोटर का जो रेटेड करंट है, यानी इसको मैं लोड पे चलाऊंगा तो इसका जो रेटेड करंट दे रखा है कंपनी ने, वो दे रखा है 20 एम्पियर। तो दोस्तों अगर मैंने इस मोटर को जब स्टार्ट करा, यानी स्टार्टिंग के समय जैसे मैंने इसको 3 phase सप्लाई दी, तो उस समय दोस्तों हमारी ये मोटर है रेटेड करंट से 3 से 4 गुना ज़्यादा करंट लेगी। 3 से 4 गुना का मतलब दोस्तों ये हमारी मोटर 60 से 70 एम्पियर करंट ले रही होगी। अब दोस्तों ये 60 से 70 एम्पियर जो करंट लेती है ये कंटिन्यू नहीं लेती है स्टार्टिंग के समय। तो दोस्तों वो स्टार्टिंग का समय कितना होता है, 60-70 एम्पियर हमारी मोटर कितने समय तक लेगी, तो दोस्तों वो लेती है हमारी मोटर जो होती है उस मोटर के अंदर आपको पता है एक रोटर होता है, वो रोटर क्या करता है, वो रोटर घूमता है, रोटेटिंग करता है ना, घूमता रहता है। तो दोस्तों वो जो रोटर है उस रोटर के एक आरपीएम होते हैं, आरपीएम आपने वर्ड सुना है, उस रोटर के एक आरपीएम होते हैं। आरपीएम का मतलब दोस्तों सिंपल सा है, रेवोल्यूशन पर मिनट, यानी मेरी मोटर का जो रोटर है वो रोटर एक मिनट के अंदर कितनी बार घूम रहा है, कितनी बार पूरा चक्कर लगा रहा है, तो वो कहलाएगा हमारा आरपीएम। तो दोस्तों इसको आसानी से ये समझ सकते हैं, जैसे मेरी एक मोटर है, मेरी मोटर 2900 आरपीएम की है, तो इसका मतलब यह है कि जो मेरी मोटर का जो रोटर है वो रोटर एक मिनट के अंदर 2900 बार चक्कर लगाता है, घूमता है। तो दोस्तों जब तक मैंने मेरी इस मोटर को सप्लाई नहीं दे रखी तब तक मेरी मोटर बंद है। मोटर बंद होने का मतलब मेरा जो रोटर है वो रोटर बिल्कुल जीरो पे है, यानी बिल्कुल घूम नहीं रहा है। पर जैसे मैंने इसको स्टार्टिंग में सप्लाई दी तो ये जीरो से डायरेक्ट उनतीस सौ आरपीएम पे नहीं जाएगा, ये धीरे धीरे बढ़ेगा। जैसे एक हज़ार आरपीएम हुआ, फिर पंद्रह सौ आरपीएम हुआ, फिर दो हज़ार आरपीएम हुआ, मतलब ये कुछ सेकंड लेगा उनतीस सौ आरपीएम तक जाने में। तो दोस्तों जब तक ये रोटर उनतीस सौ आरपीएम तक जाता नहीं है ना, तब तक वो जो हमारी मोटर है वो मेरी मोटर ज़्यादा करंट लेती है, और एक बार उनतीस सौ आरपीएम पे आने के बाद मेरी मोटर वापस से उसके रेटेड करंट पे आ जाती है। तो दोस्तों हम star-delta starter का उपयोग इसलिए ही करते हैं, ये जो हमारा जो स्टार्टिंग करंट है ना, इस स्टार्टिंग करंट को कम करने के लिए। जैसे मैंने आपको बताया कि मेरी मोटर 20 एम्पियर लेनी चाहिए, पर वो स्टार्टिंग में 60 से 70 एम्पियर ले रही है, तो दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर दोस्तों इतना करंट हमारी मोटर की वाइंडिंग से निकलेगा तो मेरी ये वाइंडिंग जल सकती है, मेरी मोटर खराब हो सकती है। तो दोस्तों इसी समय हम star-delta starter का उपयोग कर लेते हैं। तो दोस्तों अब हम थोड़ा इस चीज़ को भी समझ लेते हैं कि star-delta starter के लगाने से हमारी मोटर का करंट कम कैसे हो जाता है। दोस्तों देखिए काफ़ी सिंपल चीज़ है। जैसे मेरी एक मोटर है, अब इस मोटर को आप कनेक्शन प्लेट देखोगे तो उसके अंदर कुछ इस तरीके के कनेक्शन प्लेट होते हैं 3 phase motor के। अब मैं इस मोटर को दो तरीके से चला सकता हूँ, या तो मैं एक स्टार में जोड़ सकता हूँ या फिर मैं इसको एक delta में जोड़ सकता हूँ। दो कनेक्शन आपने सुने मोटर के, एक स्टार में और एक delta में। तो दोस्तों जो आपने टर्मिनल बॉक्स में छः पॉइंट देखे, ये असलियत में पॉइंट कैसे होते हैं? ये असलियत में पॉइंट दोस्तों कुछ इस तरीके के होते हैं। एक पॉइंट ये हो गया, दूसरा पॉइंट ये हो गया, ठीक है, फिर तीसरा पॉइंट ये हो गया और चौथा पॉइंट ये हो गया। इसके बाद में हमारा पांचवा और ये छठा पॉइंट हो गया। तो दोस्तों ये एक दो तीन चार पाँच छः, ये छह पॉइंट आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। तो दोस्तों हम थोड़ा इस बात को समझ लेते हैं कि जब हम स्टार में जोड़ते हैं मोटर को तब क्या होता है, delta में जोड़ते हैं तब क्या होता है। तो दोस्तों देखिए जब हम मोटर को स्टार में जोड़ते हैं तब हम क्या करते हैं, यहाँ से इन तीनों पॉइंट को शॉर्ट कर देते हैं और यहाँ पे देते हैं आर वाई बी। अभी हम star-delta starter की बात नहीं कर रहे, अभी हम नॉर्मल कनेक्शन की बात कर रहे हैं मोटर के स्टार की, ठीक है। तो उस समय हम क्या करते हैं, हम इधर से तीनों को शॉर्ट कर देते हैं और इधर देते हैं आर वाई बी। तो दोस्तों असलियत में मोटर के अंदर क्या होता है इस समय, तो दोस्तों मोटर के अंदर इस समय हमने जब इधर के ये तीनों को शॉर्ट किया ना, तो हमारी मोटर के अंदर की जो वाइंडिंग है वो वाइंडिंग भी इधर की तीनों शॉर्ट हो जाती है। और हम क्या करते हैं, इधर देते हैं आर और इधर देते हैं वाई और इधर देते हैं बी।
तो हमारी जो मोटर के अंदर की जो वाइंडिंग है, इस एक वाइंडिंग को हमारे 220 वोल्टेज यानी सिंगल फेस मिल रहा होता है। इस वाइंडिंग को सिंगल फेस मिल गया, इस वाइंडिंग को वाई फेस, इसको भी सिंगल और इसको भी एक फेस मिल गया। इन तीनों वाइंडिंग को एक एक फेस मिल जाता है। पर दोस्तों अब हम बात करें हमारी मोटर के Delta Connection की। ये मेरी एक मोटर है, इस मोटर की एक कनेक्शन प्लेट है। इस कनेक्शन प्लेट में हम जब Delta Connection करते हैं तो वो कैसे करते हैं, हम क्या करते हैं दोस्तों, इन यहाँ पे एक पत्ती लगा देते हैं, इनके आमने सामने वालों को शॉर्ट कर देते हैं और इधर देते हैं हम आर सप्लाई दे रहे हैं, इधर हम दे देते हैं वाई और इधर दे देते हैं हम बी। तो हमने यहाँ से ऐसे दे दी। पर मोटर के अंदर क्या होता है दोस्तों, तो मोटर के अंदर कुछ इस तरीके से होता है, आप ही समझिएगा। हमने इधर आर दी ना, और हमने क्या किया था दोस्तों, जैसे मैंने इधर आर दी थी तो ये आर इधर चली गई। अब दोस्तों ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट को हमने इधर शॉर्ट कर दिया, तो दोस्तों इस पॉइंट पे भी हमारे आर सप्लाई चले जाएगी। तो दोस्तों क्या हुआ, हमारी आर सप्लाई हमारे इस पॉइंट पे भी आ गई, ठीक है, ये हुआ। अब दोस्तों हमने क्या किया, ये वाई पॉइंट, ये वाई पॉइंट हमने यहाँ जोड़ा, तो ये जो वाई पॉइंट की सप्लाई है, ये वाई पॉइंट की सप्लाई मेरे को इधर मिल गई। अब दोस्तों ये वाई पॉइंट को मैंने इधर भी जोड़ रखा है, तो ये जो वाई पॉइंट की सप्लाई है, ये वाई पॉइंट की सप्लाई मेरे इधर भी चले जाएगी। तो क्या हो गया दोस्तों, मेरी एक वाइंडिंग है, इस एक वाइंडिंग के अंदर दो सप्लाई चली गई। इसी तरह दोस्तों ये जो दोनों पॉइंट है, इन दोनों पॉइंट पर मैंने बी बी जोड़ दिया, तो ये हो गया मेरा इधर ब्लू और इधर भी ब्लू। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं Star connection और Delta Connection में कितना अंतर है। Star connection के अंदर मेरी हर वाइंडिंग को एक फेस मिल रहा था, इस वाइंडिंग को एक फेस मिल गया, इस वाइंडिंग को एक फेस मिल गया और इस वाइंडिंग को भी एक फेस मिल गया, मतलब तीनों को एक एक फेस मिल गया। परसों हमारे Delta Connection के अंदर क्या हुआ, हमारी हर वाइंडिंग को डबल डबल फेस मिल रहा है। जैसे ये पहली वाइंडिंग है तो इसको आर फेस भी मिल गया और येलो फेस भी मिल गया। ये दूसरी वाइंडिंग है तो दूसरी वाइंडिंग को रेड फेस मिल गया और ब्लू फेस मिल गया, और तीसरी वाइंडिंग को येलो फेस मिल गया और ब्लू फेस मिल गया, मतलब हर वाइंडिंग को दो फेस मिल रहे हैं। दोस्तों हमारी मोटर को हमको कब स्टार में चलाना चाहिए या फिर हमारी मोटर को कब delta में चलाना चाहिए, अगर आपको इसके ऊपर भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा कि मोटर को स्टार में कब चलाना चाहिए और delta में कब चलाना चाहिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों अभी आपको ये क्लियर हो गया कि Star connection और Delta Connection के अंदर क्या होता है। तो दोस्तों हम हमारे पॉइंट के ऊपर आ जाते हैं कि हम star delta starter को क्यों लगाते हैं। तो दोस्तों इसका जवाब मैंने यहाँ लिख दिया है, star delta starter is use to reduce the motor starting current, मतलब इनरश करंट। ये आपको इंटरव्यू में बोल सकते हो अगर आप इंग्लिश में इंटरव्यू दे रहे हो, और अगर आप हिंदी में इंटरव्यू दे रहे हो तो आपको क्या बोलना है कि हमारा जो star delta starter होता है इसका यूज मतलब उपयोग इसलिए किया जाता है ताकि हमारा जो मोटर का स्टार्टिंग करंट होता है, जो आपको मैंने बताया कि हमारी मोटर स्टार्टिंग में कितना करंट ले रही है वो कहलाता है हमारी मोटर का स्टार्टिंग करंट। तो हमारी जो मोटर का जो स्टार्टिंग करंट है उसको हम कम कर सके, इसके लिए हम star delta starter को लगाते हैं। पर दोस्तों इसके साथ में आपसे एक और क्वेश्चन किया जा सकता है कि हमारा star delta starter कैसे काम करता है, वह Starter हमारी मोटर का स्टार्टिंग करंट को कैसे कम करता है, कैसे रिड्यूस करता है, आप यह बताइए। तो उस समय आपको क्या बोलना है, तो दोस्तों इस समय आपको यह सिंपल जवाब देना है। अगर आप इंग्लिश में इंटरव्यू दे रहे हो तो आप यह कहिएगा, initially we connect motor winding in star connection, मतलब कि हमारे star delta starter के अंदर हमारी मोटर को शुरुआत के समय हम स्टार के अंदर जोड़ते हैं। But when motor RPM are come 70 to 80% of their rated RPM we change motor connection into delta connection. इसका हिंदी में मतलब सिंपल सा है कि हमारी मोटर को स्टार्टिंग में तो हम स्टार में चला देते हैं, पर जब हमारी मोटर के आरपीएम 70 से 80 परसेंट आ जाते हैं उसके रेटेड आरपीएम के, तो हमारी मोटर को हम वापस से delta में जोड़ देते हैं। जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि हमारी जो मोटर है उस मोटर का जो रोटर है उसके जो आरपीएम है स्टार्टिंग के समय जीरो होंगे, पर जैसे हमारी मोटर को हम चलाते हैं तो चलाने के बाद में वो धीरे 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 करके हमारे रेटेड आरपीएम तक पहुंच जाएंगे। हम star-delta starter के अंदर यही करते हैं, हमारी मोटर का जो रोटर है उसके आरपीएम 70 से 80 परसेंट तक जब तक नहीं आते तब तक तो हम उसको स्टार में चलाते हैं, और जैसे ही रेटेड आरपीएम के 70 से 80 परसेंट तक पहुंच जाते हैं तो हम उसको delta में जोड़ देते हैं। तो इन सभी बातों का मतलब सिंपल सा है कि star-delta starter के अंदर हमारी मोटर को हम स्टार्टिंग में स्टार में चला रहे हैं और फिर बाद में कुछ समय के बाद में हमारी मोटर को हम delta में चला देते हैं। स्टार में चलाने से हमको क्या फायदा मिल रहा है, हमारी मोटर की वाइंडिंग के अंदर स्टार्टिंग में कम वोल्टेज आता है। जैसे मैंने आपको बताया था हर वाइंडिंग के अंदर सिर्फ एक ही फेज जा रहा है, जिसके कारण इसके अंदर वोल्टेज कम जा रहा है। तो वोल्टेज के कम जाने के कारण हमारी मोटर का जो स्टार्टिंग करंट है वो करंट कम हो जाता है और थोड़ी देर मोटर के चलने के बाद में हम मोटर को नॉर्मल delta के अंदर जोड़ देते हैं ताकि हमारी मोटर के अंदर पूरे वोल्टेज आए और हमारी मोटर अच्छे से वर्क करे, पूरे लोड के साथ चल सके। दोस्तों इस video खत्म करने से पहले आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है। अगर आप कहीं पे electrician है या फिर इलेक्ट्रिकल की कहीं पे पढ़ाई कर रहे हैं, दोस्तों हमने एक प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन डाली है जिसका नाम है Electrical Dost. इस एप्लीकेशन के अंदर दोस्तों आपको काफ़ी सारे कैलकुलेटर मिल जाएंगे। इस कैलकुलेटर की मदद से आप काफ़ी सारी इलेक्ट्रिकल कैलकुलेशन आसानी से कर सकते हो, जैसे करंट निकालना, मोटर का मोटर की पावर निकालना, किलोवाट से एचपी में बदलना, एचपी से किलोवाट में बदलना। इस कैलकुलेटर के अलावा आपको हमारे इलेक्ट्रिकल कई सारी फुल फॉर्म मिल जाएगी। इसके अलावा आपको वहाँ पे कई सारे सिंबल मिल जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों मैं वहाँ पे समय समय पे नई इलेक्ट्रिकल की जॉब अपडेट भी देता रहूंगा, जिसकी मदद से आपको नई नई जॉब के बारे में पता चलता रहेगा। तो दोस्तों एक बार आप प्ले स्टोर पे जाके सर्च मारिए Electrical Dost और एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको एप्लीकेशन कैसी लगी प्लीज दोस्तों प्ले स्टोर पर रेटिंग कर देके जरूर बताइएगा। और दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताइएगा। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियोस अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।